हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, राधे राधे। स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे Maya Chaudhary 97 में। तो आज की रेसिपी है gobhi ke parathe और बहुत ही यूनिक तरीके से मैंने बनाया है और कुछ में कुछ एक सामग्री इसमें ऐसा मिलाया है जिससे इस पराठे का जो स्वाद है वो दुगना हो गया है। तो आप देखिए कितना मज़ेदार बनके तैयार हुआ है। तो प्लीज़ एक बार ज़रूर ट्राई करें और इसके लिए पूरा वीडियो ज़रूर वॉच करें और आपको बहुत ही पसंद आएगी, ये मैं गारंटी लेती हूँ। तो चलिए वीडियो देखते हैं। तो पराठा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक फूल गोभी का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो और भी ले सकते हैं। तो अब इसके डंठल को निकाल लेते हैं और बिल्कुल इसी तरीके से, और इसे बड़े-बड़े शेप में मैंने धुल के अच्छे से इसे काट लिया है। ये बहुत ही बढ़िया गोभी है। तो इसको अब थोड़े से छोटे-छोटे टुकड़ों में कर ले रहे हैं। तो मैं यहाँ पे चॉपर ली हूँ, मैं इसमें चॉप करूँगी, पर कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। आपके पास चॉपर ना हो तो आप हाथ से इसी तरह से काट सकते हैं जैसे मैं काट रही हूँ। और बिल्कुल इसकी जो नीचे थोड़ी डंठल है उसे भी आप आराम से इसमें यूज कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया से बन जाएगी और कद्दूकस करने की कोई झंझट नहीं है। तो देखिए मैंने इसी तरीके से काट लिया है, आप देख रहे हैं बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका पराठा बहुत ही परफेक्ट बनेगा। तो अब यहाँ पे मैं थोड़ी चॉप भी कर ले रही हूँ, इससे काम थोड़ा आसान हो जाता है। तो देखिए मैंने इसे चॉप भी कर लिया है। तो अब इसको एक थाली में निकाल लिए हैं। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई को पहले से ही गैस पे रख दिया था, गर्म हो गया है, तेल ऐड कर दिया है, तेल भी गर्म हो गया है। अब जीरा ऐड कर दिया है, तो जीरा चटक गया है। अब एक हरी मिर्च ऐड कर ले रहे हैं, तीखा आप अपने अनुसार रख सकते हैं, ज़्यादा या कम। और यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने कूट के बना लिया है, तो उसे भी इसमें ऐड कर दिया है। जब ये थोड़े से भून जाएं, थोड़े सुनहरे हो जाएं, तब इसमें हम प्याज को ऐड कर देंगे। तो प्याज को भी चलाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। तो प्याज हमारा यहाँ पर भून चुका है। तो अब हम इसमें जो गोभी काट लिए थे छोटे-छोटे उसे ऐड कर लेंगे और गैस का फ्लेम हाई करके इसे भी अच्छे से भून लेंगे। गैस का फ्लेम यहाँ पे बिल्कुल लो नहीं करेंगे क्योंकि हमें गोभी भूनना है। तो मैं इसे हाई फ्लेम पे करके दो से तीन मिनट तक भून लूँगी बिल्कुल चलाते हुए। तो देखिए गोभी हमारी थोड़ी भून चुकी है यहाँ पर। अब गैस का फ्लेम मैं मीडियम करके इसमें नमक भी ऐड कर ले रही हूँ, स्वादानुसार नमक ऐड करें। इसे चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो अब यहाँ पे मैं मैगी मसाला ऐड कर रही हूँ। ये चटपटा होता है। आपको जो भी मसाला चटपटा पसंद हो आप वो मसाला इसमें ऐड कर सकते हैं। तो इसको भी चला के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे बहुत ही अच्छा पराठा बनता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाता है पराठे का। तो मैंने ढक के दो मिनट तक पका लिया है। गोभी हमारी अच्छे से पक गई है, बिल्कुल भी कच्ची, कच्चा नहीं है और ये अब एकदम परफेक्ट है। तो इसे भी अच्छे से चला लेंगे। और मैं गैस का फ्लेम बंद करके थोड़ी हींग और थोड़ा सा अमचूर पाउडर इसमें ऐड कर दी हूँ। आप चाहे नींबू ऐड कर सकते हैं और थोड़ी सी हाथ से क्रश करके मैं कसूरी मेथी ऐड कर रही हूँ। आप अगर कसूरी मेथी ना हो तो धनिया का पत्ता ऐड करें और उसे बहुत ज़्यादा छोटे छोटे काट लें और फिर ऐड कर लें। तो इन सब चीज़ों को अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारी स्टफिंग तैयार है। तो मैंने इसे एक बड़े से प्लेट में निकाल लिया है और इसे फैला के रख दिया है ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। अब आटा गूँथ लेते हैं। तो आटा गूँथने के लिए मैं यहाँ पे अजवाइन ले ली हूँ, हाफ़ टेबल स्पून है। तो इसे हाथ से क्रश करके इसमें ऐड कर दे रही हूँ। ये आपके ऊपर है, आप ऐड करना चाहें तो करें या फिर स्किप कर सकते हैं। और थोड़ी सी मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ, ज़्यादा नहीं, थोड़ा ही है। और इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके आटा लगा लेंगे। तो आटा लगाने के लिए आप जैसे रोटी का आटा लगाते हैं उससे थोड़ा सॉफ्ट रहेगा ताकि पराठे फटे ना। तो यहाँ पे आटा मैंने तैयार कर लिया है, डो हमारा बनके तैयार है। तो अब इसके ऊपर मैं थोड़े से सरसों के तेल लगा रही हूँ। आपको, आप चाहे घी लगा सकते हैं, रिफाइंड ऑयल लगा सकते हैं। तो इसे के ऊपर अच्छे से लगा के और इसे ढक के रख देंगे आठ से दस मिनट के लिए ताकि अच्छे से ये सेट हो जाए। तो यहाँ पे मैं स्टफिंग भी ठंडा हो गया है। तो भुना हुआ चना मैं ले ली हूँ, करीबन पचास ग्राम होगा। तो उसे मैंने पीस लिया है। अब इसे भी छान लेंगे इसे छन्नी से ताकि इसमें जो थोड़े बहुत छिलके रह जाते हैं वो भी अच्छे से निकल जाएं। इसको एक बार ज़रूर ऐड करके आप बनाइए, बार बार बनाएंगे, मेरी गारंटी। इतना ज़्यादा स्वादिष्ट होता है ना, जैसे गोभी के पकौड़े का स्वाद आ जाता है, मतलब बहुत ही ज़्यादा खाने में अच्छा लगता है। आप एक बार ज़रूर ऐड करिएगा। तो इसे मैं हाथ से ही अच्छे से मिक्स कर रही हूँ।
तो स्टफिंग हमारी तैयार है, मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। देखिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिख रहा है, बहुत ही बढ़िया बनके तैयार हुआ है। तो आटा भी हमारा यहाँ पे सेट हो गया है, इसे हाथ से थोड़ा और मैश कर लेंगे एक बार और थोड़ा सूखा आटा ले लेंगे। तो पराठा बनाने के लिए आप छोटा बड़ा जैसे पराठा बनाना चाहें उस तरीके से आप उतना बड़ा आटा तोड़ लें और उसका एक पेड़ा बना के तैयार कर लें। तो मैं यहाँ पे रोटी जिस तरीके से बनाते हैं उससे थोड़ा बड़ा ली हूँ। मैं यहाँ पे थोड़ा बड़ा पराठा बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैं पेड़ा बना के तैयार कर ली हूँ। अब इसमें सूखा आटा लगा लेते हैं। तो इसको दोनों तरफ से अच्छे से सूखा आटा लगा लेंगे और दोनों हाथों से जिसको अच्छे से झाड़ लेंगे और फिर दोनों हाथों से दबाते हुए अच्छे से एक कटोरी का शेप दे देंगे। देखिए अब इसमें अच्छे से मसाले भरें ताकि पराठा खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगे। तो इसमें मसाले हमने अच्छे से भर लिया है। अब इसको चारों तरफ से दबाते हुए फोल्ड कर लेंगे और बीच का जो आटा बच जाएगा उसको यहाँ पे तोड़ के निकाल देंगे। और फिर मैं हाथ से इसे दबाते हुए अच्छे से फैला ले रही हूँ। और फिर इसमें सूखा आटा लगा के और दोनों हाथों से झाड़ लेंगे इसको अच्छे से। और फिर इसको दोनों हाथों से दबाते हुए और बड़ा कर लेंगे और फिर हम पराठा बेलेंगे। तो इस तरीके से पराठा बेलें तो आसानी होता है और बढ़िया से बेल लेते हैं, थोड़ा जल्दी से हो जाता है और फटता भी कम है। तो देखिए मैंने पराठा बेल लिया है, इतना मोटा पराठा मैंने बनाया हुआ है और बिल्कुल दोनों तरफ से फटा भी नहीं है। तो चलिए इसे बनाने के प्रोसेस पे चलते हैं। तवा गरम था तो मैंने उस पर पराठा डाल दिया है और थोड़ी देर पराठा रहेगा, उसके बाद फिर मैं इसे पलट दूँगी। देखिए बिल्कुल इसी तरीके से बनाना है पराठा। तो इसे उलट पलट करते हुए हम आप पराठे को पकाएंगे। तो मैं फिर एक बार इस साइड से पलट ली हूँ और अब हम इस पे ऑयल लगा ले रहे हैं। तो मैं सरसों का ऑयल लगा रही हूँ, आप चाहें तो घी या फिर रिफाइंड ऑयल लगा सकते हैं। तो दोनों तरफ से अच्छे से ऑयल लगा लेंगे। अगर आप इस तरीके से आपके पास कोई पलटा है उससे आप इस पे पराठे पे आप ऑयल फैला के लगा रहे हैं तो वो बहुत ही जल्दी से लग जाता है और एकदम पराठा भी फूल जाता है। दबाते हुए पराठे को बढ़िया से फुला फुला लिए हैं। पराठा हमारा तैयार हो गया है। देख रहे हैं कितना मज़ेदार पराठा बन के तैयार हुआ है और ये खाने में भी बहुत मज़ेदार है। देखिए तो ऐसे मैंने सारे पराठे बना के तैयार कर लिए हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो like and subscribe and share करना ना भूलें।
और एक बार इसे बना के ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो मैं आपको दिखा दे रही हूँ एक पराठा के बीच में देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। अब बिल्कुल आसानी से ये टूट जा रहे हैं, बिल्कुल चिपक नहीं रहे हैं। देखिए इसमें मसाले भी बहुत अच्छे से भरे हुए हैं और ये खाने में तो बहुत ही लाजवाब होते हैं। आप मनपसंद सब्ज़ी, चटनी या फिर कोई भी सॉस हो उसके साथ खा सकते हैं, आपको बहुत ही पसंद आएगा। दही हो, अचार हो, जो भी है आप उससे खाइए, जो पसंद हो आपको। तो मैं यहाँ पे ग्रीन चटनी और थोड़े सॉस लिए हैं, उससे खा रहे हैं, क्योंकि शाम के टाइम खा रहे हैं तो दही नहीं खाएंगे शाम को। तो आप सुबह में बनाएं तो दही ज़रूर खाएं, आपको बहुत पसंद आएगी। मिलते हैं अगले नए रेसिपी के लिए। Bye bye.